Java swing में जे फ्रेम का सीरीज जो चल रहा है, उस सीरीज में आज मैं आप लोगों को तीन मेथड के बारे, तीन से चार मेथड्स के बारे बताऊंगा। सबसे पहले आपको फ्रेम में बैकग्राउंड कलर कैसे सेट करना है, और फिर टेक्स्ट फील्ड में यानी कि टेक्स्ट बॉक्स में आप फोर बैकग्राउंड कलर कैसे सेट करेंगे और फोरग्राउंड कलर कैसे सेट करेंगे। यानी टेक्स्ट फील्ड में टेक्स्ट फील्ड का जो बैकग्राउंड कलर होगा वो उसको कैसे सेट करेंगे, ये वाला टेक्स्ट फील्ड है, इसके कलर को कैसे सेट करेंगे बैकग्राउंड में, और उसका फोरग्राउंड यानी उसमें जो टेक्स्ट डालेंगे टेक्स्ट फील्ड में इसका कलर कैसे सेट करेंगे, ठीक है, इस चीज को भी देखेंगे। और, और उसके बाद हम क्या देखेंगे, जे बटन यानी बटन कैसे क्रिएट करेंगे वो भी देखेंगे हम लोग। तो वन बाय वन करके देखते हैं। सेट बैकग्राउंड मेथड है हमारे पास एक, फिर एक set background method text text box के लिए है, सेट फोरग्राउंड मेथड है, और जे बटन के लिए फिर हम देखते हैं क्या होता है, ठीक है। चलें सबसे पहले देखते हैं फ्रेम में बैकग्राउंड कैसे सेट करें। How to set background colour of a frame, किसी फ्रेम का बैकग्राउंड कलर कैसे सेट करते हैं। तो आपने लास्ट लेक्चर में या आपने उससे पहले भी देखा कि हम लोग जो है यहाँ पे आ, कैसे इसको कोडिंग शुरू करते हैं, ठीक है ना। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, import Java x dot swing dot star, ठीक है। तो इसे हम लोग क्या करते हैं, swing को हम लोग इंपोर्ट कर लेते हैं। आ, फिर आपको क्लास बनाने आता है कैसे, सबसे पहले क्लास कैसे क्रिएट करते हैं। क्लास का नाम हम टेस्ट फ्रेम दिए हैं, ठीक है, ये यूजर डिफाइंड है, इसमें कोई भी क्लास का नाम दे सकते हैं। फिर उसके बाद public static void main string, यहाँ तक आप जानते हो। फिर आपको फ्रेम क्रिएट करना भी आपको आता है। ये फ्रेम का डिजाइन है, ये कोडिंग है। हम सबसे पहले जे फ्रेम क्लास के थ्रू फ्रेम ऑब्जेक्ट लेते हैं और उसको एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं इस तरीके से, ठीक है ना। फिर फ्रेम की विजिबिलिटी को हम ट्रू करते हैं, ओके, ये विजिबिलिटी ट्रू हो गया। उसके बाद फ्रेम का साइज को हम सेट करते हैं, कितना बड़ा फ्रेम होगा, विड्थ कितना, हाइट कितनी होगी, और उसके बाद सेट टाइटल को भी हम कर सकते हैं, ठीक है ना। यानी कि सारे फ्रेम की कंपोनेंट या मेथड को हम लोग अप्लाई कर सकते हैं जितना चाहें, जो भी चीजें हैं, ठीक है। तो यहाँ तक क्या हो गया, ये फ्रेम क्रिएट हो गया। अब हमको देखना है कि फ्रेम का बैकग्राउंड कैसे सेट करते हैं। तो फ्रेम के बैकग्राउंड सेट करने के लिए इसको मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था, कंटेनर लिखेंगे, कंटेनर एक उसका ऑब्जेक्ट बनाएंगे कंटेनर क्लास का, फिर फ्रेम, ये जो हमारा फ्रेम ऑब्जेक्ट है डॉट गेट कंटेंट पेन, ये वाला लाइन आप याद रखें, ठीक है। सारे जो कंटेंट को हम इस कंटेनर क्लास से उसको एक्वायर करेंगे, ठीक है ना। अब इस सी के थ्रू, इस ऑब्जेक्ट के थ्रू सेट बैकग्राउंड करेंगे, ये मेथड है, सेट बैकग्राउंड यूज करेंगे और फिर एक हम यहाँ पे कलर को पास करेंगे, राइट, जैसे colour dot red, colour dot blue, जो कलर आपको लेना है। तो हमने यहाँ पे पास किया कलर डॉट रेड। तो इस तरीके से ये कलर पास हो जाएगा और जब इसको हम कंपाइल करके रन करेंगे तो हमारा जो आउटपुट आएगा इस तरीके से फ्रेम आएगा और ये फिर पूरा रेड कलर में आ जाएगा। आपके सिस्टम में डिस्प्ले होगा, ये कंप्लीट जो है ये रेड कलर में शो होगा और यहाँ पे जो टाइटल होगा वो शो होगा।
माई फ्रेम, राइट। तो ये इस तरीके से फ्रेम डिजाइन हो गया। फ्रेम में कलर, अ, जो है वो चेंज हो गया, बैकग्राउंड कलर जैसा फ्रेम चाहिए वैसा कलर आप कर सकते हैं। ओके, तो उसके बाद हम देखते हैं अब नेक्स्ट वाला क्या है। नेक्स्ट में है how to set background and foreground colour of a text box, यानी टेक्स्ट फील्ड का बैकग्राउंड कलर और फोरग्राउंड यानी फॉन्ट का कलर को चेंज करना। ठीक है, तो फ्रेम डिजाइन करने के बाद उसके नीचे हम लिखेंगे, ये JTextField है, इसको भी आपने डिजाइन किया है, JTextField क्लास है, इसमें एक ऑब्जेक्ट लिए और एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किए, ठीक है ना, ये ऑब्जेक्ट क्रिएट हो गया। उसके बाद टेक्स्ट डॉट सेट बाउंड्स, ये भी मेथड आपने देखा। सेट बाउंड्स करता है क्या, जैसे हमारा टेक्स्ट बॉक्स है वो कितना साइज का होगा, ये विड्थ है, ये हाइट है, और ये हमारा जो टॉप मार्जिन और लेफ्ट मार्जिन बताता है, सेट बाउंड, ध्यान रहे, ठीक है ना। इसको आप देखेंगे सेट बाउंड से क्या होता है, यानी कि हम सेट साइज भी कर सकते हैं, लेकिन बाउंड्स करेंगे तो, अ, टोटल चीज हो जाएंगी, लेफ्ट और राइट से हमारा जो फ्रेम है वो कितने दूर में आएगा, ठीक है ना, ये वाला हमारा कितने दूर में आएगा, इसको हमको ध्यान देना है। ओके, उसके बाद है टेक्स्ट डॉट सेट बैकग्राउंड, यानी कि अब हम टेक्स्ट फील्ड का बैकग्राउंड कलर को सेट करेंगे, तो इस ऑब्जेक्ट के माध्यम से करेंगे टेक्स्ट डॉट सेट बैकग्राउंड, हम यहाँ पे कलर पास किए कलर डॉट ब्लू, तो हमारा टेक्स्ट का बैकग्राउंड ये कैसा होगा, बैकग्राउंड क्या दिखेगा, ब्लू दिखेगा, ये वाला जो कलर है ये ब्लू दिखेगा, ठीक है ना। उसके बाद क्या है, उसको हम ऐड कर देंगे C dot add text, right, यानी कि टेक्स्ट बॉक्स को हम लोग फ्रेम में ऐड भी करना है, जब तक ये वाला नहीं करेंगे फ्रेम में ऐड नहीं होगा, तो ये फिर ऐड हो गया। ओके, तो इस तरीके से क्या हुआ, टेक्स्ट बॉक्स ऐड भी हो गया और साथ ही साथ टेक्स्ट बॉक्स का कलर जो है वो बैकग्राउंड कलर ब्लू हो गया। अब इसमें जो टेक्स्ट डालेगा यूजर, जैसे यूजर जो भी टेक्स्ट, टेक्स्ट डालेगा उसका कलर चेंज करना, हम बाय डिफॉल्ट तो ब्लैक लेता है, लेकिन हम उस कलर को चेंज करना चाहते हैं, उसी को हम कहते हैं फोरग्राउंड कलर। तो उसके लिए मेथड है सिंपल, यहाँ क्या लिखेंगे, इसके बाद इस लाइन के बाद हम इस लाइन के बाद क्या लिख देंगे, ये वाला यहाँ लिख देंगे, ये वाला text dot set foreground colour dot red, right. और फाइनली हम ये वाला सी डॉट ऐड को सबसे लास्ट में लिखेंगे इसके बाद। तो यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स का कलर ब्लू हो गया और जो है टेक्स्ट बॉक्स में जो हम, अ, टेक्स्ट डालेंगे उसका कलर जो रेड हो गया। इस तरीके से आप कर सकते हैं, अप्लाई कीजिए और इसको रन करके देखिए, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, बटन कैसे क्रिएट करते हैं हम। जब आप फ्रेम डिजाइन करना सीख गए हैं, जो कि swing जो है बहुत इजी है, इसके सारे मेथड्स को आप ज-, याद रखेंगे तो धीरे धीरे सारा, अ, जो है आप डिजाइन करना करते चले जाएंगे। आपको बस क्लास को याद रखना है, जैसे ये जे बटन क्लास है, इससे एक हम ऑब्जेक्ट यहाँ पे लिए और एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किए, ठीक है ना। और ऑब्जेक्ट जब क्रिएट करेंगे तो यहाँ से एक हम यहाँ पे स्ट्रिंग पास करेंगे, यानी कि उस बटन पे क्या लिखा होना चाहिए, जो आप यहाँ लिखेंगे वही बटन में लिखा जाएगा, चाहे क्लिक में हो या फिर आप यहाँ पे क्या डिजाइन कर, क्या लिखना चाहते हैं, जो लिखना चाहते हैं वो बटन में आप यहाँ पे यहाँ से पास करेंगे, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पे क्लिक मी पास करता हूँ, ओके।
उसके बाद बटन यानी कि जो ऑब्जेक्ट है डॉट सेट बाउंड्स, फिर सेट बाउंड यहाँ पे बटन का साइज क्या होना चाहिए और बटन जो है वो टॉप में कितना, लेफ्ट में लेफ्ट कितना होगा, टॉप कितना होगा, सारी चीज को आप सेट बाउंड्स के थ्रू कर सकते हैं। फिर फाइनली क्या है, बटन को ऐड कर सकते हैं, यानी C dot add button, that means frame में बटन भी ऐड हो जाएगा। एक तो टेक्स्ट बॉक्स ही ऐड, ऐड हो ही गया, दूसरा ये वाला बटन भी ऐड हो जाएगा, ठीक है ना। तो अभी हम सिंपल बटन बनाए हैं, ये बाय डिफॉल्ट ब्लैक कलर का शो करेगा, यहाँ पे क्लिक में लिखा हुआ है बटन जो colour default by default set करेगा। बटन का भी कलर चेंज कर सकते हैं, बटन के टेक्स्ट का भी कलर को हम चेंज कर सकते हैं और बटन में हम इमेज भी ला सकते हैं। बहुत सारी चीजें हैं, swing के बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, बहुत सारे मेथड्स हैं और क्लासेस हैं, ठीक है। तो वन बाई वन करके अप्लाई कीजिए और इसको यूज करके और रन करके देखते जाइए। डेफिनेटली आप इसको, आपको जो है बहुत मजा आएगा इसको सीखने में, पढ़ने में। और जो डाउट होगा हमें जरूर बताएंगे। Thank you very much.